हेलो दोस्तों, Study Mood में आपका स्वागत है। हम लोग डेली देख रहे हैं, डेली के डेली सुबह देखते हैं, जैसे कल पॉलिटी के क्वेश्चन देख रहे हैं, आज हिस्ट्री से क्वेश्चन होगा। आपको कमेंट बॉक्स में बताना है कि कितना क्वेश्चन आपने सही किया। क्वेश्चन नंबर पहला है कि दिल्ली चलो का नारा किसने दिया था? तो जो दिल्ली चलो का नारा दिया था वो सुभाष चंद्र बोस द्वारा दिया गया था। या ये भी नारा दिया दिया गया था सुभाष चंद्र बोस द्वारा, तुम मुझे खून दो मैं तुझे आज़ादी दूंगा, ये भी सुभाष चंद्र बोस द्वारा ही दिया गया था। ठीक, जवाहरलाल नेहरू भारत के प्रथम प्रधानमंत्री थे, ये भी याद रखिएगा। और महात्मा गांधी, महात्मा की उपाधि जो दिया गया था इनके द्वारा। अगर महात्मा गांधी का अगर पूछा जाए तो इनका जन्म जो हुआ था दो अक्टूबर को गुजरात में हुआ था, दो अक्टूबर अठारह सौ उनहत्तर को गुजरात में हुआ था, पोरबंदर नामक स्थान पर। ठीक, अब क्वेश्चन नंबर दूसरा हम लोग देखते हैं कि निम्नलिखित में किसकी असफलता के बाद भारत छोड़ो आंदोलन आरंभ हो गया था। जो भारत छोड़ो आंदोलन आरंभ किया गया था वो किसकी इसमें असफलता के बाद? तो आपको पता होना चाहिए कि उस समय क्रिप्स मिशन आया था, और किस क्रिप्स मिशन ने जो सुझाव दिया था, जो कुछ लागू करने के लिए बोला था, वो फिर कांग्रेस और क्रिप्स मिशन के बीच नहीं बन पाया, और साथ में मुस्लिम लीग के बीच भी मध्यस्थता नहीं हो पाया वो जो बोल रहा था। ठीक, उस, उसी असफलता के कारण, क्रिप्स मिशन का जो सुझाव दिया था उसके असफलता के कारण इंडिया में भारत छोड़ो आंदोलन की शुरुआत किया गया था। भारत छोड़ो आंदोलन की शुरुआत किया गया था, और इसी में महात्मा गांधी जी ने डू एंड डाई का भी नारा दिया था, करो या मरो, याद रखिएगा। उन्नीस सौ बयालीस में इसकी शुरुआत हुई थी। तो दूसरा का आंसर क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा, क्रिप्स मिशन की जो असफलता है उसके कारण। क्वेश्चन नंबर तीसरा है कि सत्याग्रह जो सत्याग्रह आश्रम है उसकी स्थापना जो किया गया था वो उन्नीस सौ पंद्रह में किया गया था। उन्नीस सौ पंद्रह में ही दक्षिण अफ्रीका से लौटकर पूर्णतः भारत में रहने के लिए कौन आ गए थे? महात्मा गांधी आ गए थे। ठीक, और वो किस तारीख को लौट के आए थे? तो उसे प्रवासी दिवस भी मनाया जाता है। सब लोगों को पता है कि नौ जनवरी को प्रवासी दिवस मनाया जाता है, उसी दिन महात्मा गांधी लौट कर आए थे। ठीक, उन्हीं के उपलक्ष्य में मनाया जाता है कि उस दिन भारत में लौट कर आए थे और भारत के राजनीतिक में फिर वो सक्रिय हो, हो गए थे भारत को आज़ादी दिलाने के लिए। तो इसके संस्थापक जो उन्होंने आकर इसमें स्थापना की, सबसे पहला उनका क्या काम था, तो वो किए थे सत्याग्रह आश्रम का स्थापना। किसके द्वारा? तो महात्मा गांधी द्वारा किया गया था, याद रखिएगा। ठीक, अब क्वेश्चन नंबर चौथा है कि निम्नलिखित में कौन प्रतिभाशाली वैज्ञानिक, इंजीनियर, गणितज्ञ, विद्वान, कलाकार, मूर्तिकार सब इनको दर्जा दिया जाता है। मान लो तो ये बहुत बड़ा विद्वान भी था। ये कौन थे? तो ये लियोनार्डो दा विंसी, ये बहुत बड़ा चित्रकार भी थे। ठीक, लियोनार्डो दा विंसी याद रखिएगा। ठीक, तो फोर का आंसर क्या हो जाएगा? डी हो जाएगा। अब क्वेश्चन नंबर पांचवा आपको लगाना है कि बांग्लादेश की मुक्ति के समय पाकिस्तान के शासक कौन थे? जो बांग्लादेश बना वो जब देखिए भारत जब आज़ाद हुआ था तो भारत के आज़ादी होने से पहले इधर जो पश्चिमी क्षेत्र में था, ठीक, इधर जो था इधर पाकिस्तान वाला था, जम्मू कश्मीर से होते रहे, राजस्थान से होते, पंजाब से होते, जो सटा हुआ था उसे पश्चिमी पाकिस्तान बोलते थे। जब उन्नीस सौ सैंतालीस में पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को देश आज़ाद हुआ तो चौदह अगस्त को ही एक पाकिस्तान देश अलग बन गया था।
और यहाँ पर जो एक बांग्लादेश है उसे पूर्वी पाकिस्तान कहा जाता था, और इन्हीं के बीच में आते से जाते थे ये लोग, ठीक। लेकिन क्या हुआ ना कि यहाँ के जो यहाँ का जो पूरा जैसे कि पैसा है, पूरा यहाँ का संसाधन है, यहाँ के विकास करने में लोग लगाते थे, तो यहाँ पर लोग असंतुष्ट हो गए और यहाँ के जो, यहाँ के आर्मी जो था यहाँ पर आकर बांग्लादेश में, जिसे पूर्वी पाकिस्तान पहले बोला जाता था, वहाँ पर बहुत अत्याचार करता था। तो उसी को मुक्त कराने के लिए, उसी को मुक्त कराने के लिए भारत के इंदिरा गांधी जो प्रधानमंत्री थे उस समय सक्रिय योगदान उनका है, मुक्ति वाहिनी में भी उनका जो बनाने में उनका सक्रिय योगदान था। तो बांग्लादेश, उसी को बांग्लादेश, पूर्वी पाकिस्तान है ना, उसी के नाम बाद में उन्नीस सौ इकहत्तर में बांग्लादेश पड़ा। उस समय जो था वहाँ के शासक कौन था, आर्मी चीफ था यहिया, यहाँ खान था, यहिया खान बोला जाता है इसे, तो वो, वो था पाकिस्तान में, ठीक। तो फाइव के आंसर क्या हो जाएगा, बी में हो जाएगा, बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर छठा है कि इंडिया डिवाइडेड के लेखक थे, जो इंडिया डिवाइडेड पुस्तक है उसके लेखक कौन थे? तो ये ऐसे भी रिलेट कर सकते हैं, जो हमारे प्रथम राष्ट्रपति थे, भारत के प्रथम राष्ट्रपति आप कह सकते हैं, या संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष भी आप बोल सकते हैं। ये बिहार से बिलोंग करते थे, हरदोई जिले से, हरदोई सिवान में जो स्थित है वहाँ से आप अब समझ गए होंगे ये कौन थे, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे। इंडिया डिवाइडेड के लेखक यही थे, ठीक। क्वेश्चन नंबर सेवन है कि लाइफ डिवाइन के लेखक कौन थे? जो लाइफ डिवाइन है वो किसके द्वारा लिखा गया था? तो ये अरविंद घोष द्वारा लिखा गया था। किसके द्वारा लिखा गया था? अरविंद घोष द्वारा लिखा गया था। बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है, बीबीआई लगा कर रखिएगा। क्वेश्चन नंबर आठवां है कि किस समाचार पत्र का प्रतिनिधित्व डेनियल पर्ल द्वारा किया जाता था? डेनियल पर्ल बहुत ही बड़ा, ये बड़े व्यक्तित्व थे, हिस्ट्री में पढ़िएगा तो आप। तो इनके द्वारा कौन सा किया जाता था? तो ये, ये किया जाता वॉल स्ट्रीट जर्नल, इनके द्वारा किया जाता था, डेनियल पर्ल द्वारा किया जाता था, ठीक। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा। बहुत कम ही लोग ऐसे क्वेश्चन लगा पाते हैं, लेकिन ये क्वेश्चन यूपीएससी का क्वेश्चन है, आया हुआ क्वेश्चन है, ठीक। अब क्वेश्चन हुआ है कि भारत का नेपोलियन किसे कहते हैं? जो भारत के नेपोलियन कहा जाता है उसे किसे कहा जाता है? तो जैसे कि नेपोलियन फ्रांस के था, तो फ्रांस के था तो वहाँ के नेपोलियन बहुत बड़ा शासक, बहुत ही प्रचंड शासक आप बोल सकते हैं, ठीक। फ्रांस उसके शासनकाल में बहुत ही विकास किया, बहुत ही उसका क्षेत्र बढ़ा था। तो जो नेपोलियन के शासनकाल में जितना फ्रांस बढ़ा वो कभी नहीं उतना फ्रांस बढ़ा। नेपोलियन के पतन होने के बाद तो नेपाल की स्थिति बहुत ही खराब हो चुका था, ठीक। तो भारत के नेपोलियन किसे कहा जाता है? लेकिन मैं ये बात कर रहा हूँ आधुनिक समय में, लेकिन ये जो थे ये प्राचीन समय थे, ये कौन थे? समुद्रगुप्त थे। इन्हें भारत के नेपोलियन के दर्जा दिया गया है, बहुत ही छोटा दर्जा है, क्योंकि नेपोलियन को दर्जा देना चाहिए था समुद्रगुप्त को। इंडिया का समुद्रगुप्त नेपोलियन को कहा जा, जाना चाहिए था, लेकिन समुद्रगुप्त को कहा गया भारत का नेपोलियन। क्या किया जाए यहाँ का ऐसा, आप समझ रहे हैं ना जो कहना चाहता हूँ। तो नाइन का क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर दसवां है कि सिख खालसा स्थापित किया गया था। सिख खालसा स्थापित जो किया गया था वो निम्नलिखित में किसके द्वारा किया गया था? तो ये सब लोग जानते हैं गुरु गोविंद सिंह द्वारा ये सिख खालसा स्थापित किया गया था, ठीक।
क्वेश्चन नंबर ग्यारह है कि उन्नीस सौ सोलह में अखिल भारतीय home rule home rule league की स्थापना किसने की थी? जो होम रूल लीग है उसकी स्थापना 1916 में अखिल भारतीय होम रूल लीग की स्थापना किसने की थी? तो श्री एनी बेसेंट थी। और ये प्रथम भारतीय महिला भी थी, प्रथम महिला जो कांग्रेस के अध्यक्ष बनी थी या प्रथम महिला अध्यक्ष ये बनी थी। कांग्रेस के प्रथम महिला अध्यक्ष कौन बनी थी? तो श्री एनी बसंत बनी थी। और अगर भारतीय पूछा जाए, ये भारत में आकर बस गई थी, ठीक ना, अगर भारतीय पूछा जाए तो आप सरोजनी नायडू भी लगा सकते हैं, ठीक। तो ग्यारह के आंसर क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा। और भारत के प्रथम राज्यपाल भी कौन बना था? तो सरोजनी नायडू, ठीक, ये भी याद रखिएगा। अब क्वेश्चन नंबर बारह है कि life of Pi, life of Pi के, लाइफ ऑफ पाई आप देखे होंगे, मूवी भी देखे होंगे, बहुत ही मस्त मूवी है, आप देख लीजिएगा, ठीक। तो लाइफ ऑफ पाई के लेखक जो है ना, देखिए इसमें मैं ऑप्शन छोड़ दिया हूँ, देखिए, लेकिन इसी में से आंसर होगा आपका, सी डी छोड़ दिया हूँ। तो यान मार्टेल कौन है? इसके पुस्तक के लेखक हैं, इसमें मूवी भी बना बना है इरफान खान का, जिसे ऑस्कर भी मिला था। तो लाइफ ऑफ पाई आप देख सकते हैं, ठीक। क्वेश्चन नंबर तेरह है कि ताजमहल का डिजाइन तैयार करने वाला वास्तुकार कौन था? जो ताजमहल का डिजाइन तैयार किया था उसका वास्तुकार कौन था? ताजमहल आगरा में स्थित है, जो उसका वास्तुकार था वो उस्ताद उस्ताद ईसा था, डिजाइन तैयार करने वाला, ठीक, उस्ताद ईसा। क्वेश्चन नंबर चौदह है कि किस एकमात्र कांग्रेस अधिवेशन की अध्यक्षता महात्मा गांधी ने की थी? यह एकमात्र कांग्रेस का अधिवेशन का, कांग्रेस भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना अठारह सौ पचासी में किया गया था, यह भी याद रखिएगा। और महात्मा, देखिए महात्मा गांधी क्या कहते हैं, देश आज़ादी के बाद महात्मा गांधी बोल दिए थे कि कांग्रेस को खत्म कर देना चाहिए, ठीक, कांग्रेस फिर नहीं रहना चाहिए, ठीक ना। लेकिन इनका जो आ, सोच था कि कांग्रेस को ख़त्म कर देना चाहिए वो अभी तक नहीं, वो मतलब कि नहीं पूर्ण हुआ, ठीक। कांग्रेस कितना भाग में फिर बटा भी। तो एकमात्र कांग्रेस अधिवेशन जो किए थे, जिसकी अध्यक्षता किया गया था, वो कर्नाटक के बेलगांव जहाँ स्थित है, कर्नाटक में स्थित है बेलगांव, वो अध्यक्षता किए थे महात्मा गांधी जी, याद रखिएगा, ठीक। क्वेश्चन नंबर पंद्रह की स्वतंत्रता प्राप्ति के समय भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे? स्वतंत्रता प्राप्ति कब हुआ था? तो पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस में, उन्नीस सौ सैंतालीस में जो राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष थे वो कौन बने थे, ठीक। तो ये कौन थे? तो पंद्रह का आंसर आप लगा लीजिएगा जेबी कृपलानी। कौन थे? जेबी कृपलानी जो थे उस समय अध्यक्ष थे। अब अगला क्वेश्चन जो है, ये क्वेश्चन जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप ध्यान से देखिएगा, मैं बता रहा हूँ एक बात। देखिए सिंधु घाटी सभ्यता और ऋग्वैदिक या वैदिक सभ्यता में अंतर यूपीएससी में भी क्वेश्चन आया था, कुछ साल पहले भी क्वेश्चन आया था, इसकी आप ये देख सकते हैं, हमको लग रहा है पिछले साल ही क्वेश्चन ये आया था। लेकिन उसमें वो जो आंसर था कि ये आंसर था कि ऋग्वैदिक काल में घोड़े का उपयोग होता था और इसमें सिंधु घाटी सभ्यता में घोड़े का उपयोग नहीं होता था। तो बहुत लोग जानते हैं कि सिंधु घाटी सभ्यता या हड़प्पा सभ्यता में घोड़े का अवशेष मिला है, लेकिन ये कभी साक्ष्य नहीं मिला है कि उसका उपयोग होता था कि नहीं होता था, ठीक। ये नहीं मिला, साक्ष्य मिला है कहीं कहीं पर जो खोजा गया है। और यहाँ पर दिया गया था कि मुख्य अंतर क्या था, तो मुख्य अंतर में आपको आप आसानी से लगा सकते हैं कि घोड़े वाला ही आंसर होता और वो ऑफिशियली यूपीएससी का आंसर भी था, तो बहुत लोग लगाए भी थे।
तो वैसे ही क्वेश्चन ये भी है कि सिंधु घाटी सभ्यता और वैदिक सभ्यता के बीच मुख्य अंतर क्या थी? जो वैदिक सभ्यता और सिंधु घाटी की सभ्यता थी, इसका मुख्य अंतर, सबसे बड़ी अंतर तो पहला ही आंसर हो जाएगा कि जो आपको ये सिंधु घाटी सभ्यता थी, प्राचीन सभ्यता, बहुत पहले की सभ्यता, उसे आज भी माना जाता है कि वो नगरीय सभ्यता थी। उसका जो नाली था, रोड था, समकोण पर खुदता था, ये भी याद रखिएगा। नहाने के लिए पूरा स्नान घर था, तो ऐसा बहुत ही मतलब कि विकसित था। जैसे कि आज के समय में आप देखते हैं ना कि स्विमिंग पूल, उस समय वहाँ पर भी बात है जो करने के लिए, नहाने के लिए था, ठीक है, स्नान घर था बहुत बड़ा। ये ये रखने के लिए आपको जैसे कि अभी कोल्ड स्टोरेज का सिस्टम है, उस समय अनाज रखने के लिए भी था, ठीक। तो उसे जो माना जाता है सिंधु घाटी सभ्यता को, वो प्रथम नगरीय सभ्यता माना जाता है और वैदिक सभ्यता को ग्रामीण सभ्यता माना जाता है। यही इसका मुख्य अंतर था। अब अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। आप क्वेश्चन जरूर बताइए कि आपने क्वेश्चन कितना सही किया। क्वेश्चन थोड़ा टफ लग रहा होगा क्योंकि क्वेश्चन में थोड़ा लेवल बढ़ा कर लिया हूँ, आपको और भी अच्छा अच्छा क्वेश्चन मिलेगा, ठीक। क्वेश्चन नंबर सत्रह कि प्राचीन भारत का वो प्रसिद्ध शासक जिसके बारे में कहा जाता है कि वो उसने अपने जीवन के अंतिम समय में जैन धर्म स्वीकार कर लिया था, ठीक। तो वो प्राचीन ऐसा शासक था प्राचीन काल में कि जो जैन धर्म स्वीकार कर लिया गया था और स्वर्ण बेलगेला में चला गया था, वो कर्नाटक में स्थित है, ठीक, और वहीं पर उनका मृत्यु भी हो चुका था, हो गया था। तो ये कौन थे? तो ये चंद्रगुप्त मौर्य थे। बाद में ये कौन जन्म, तो जैन धर्म स्वीकार कर लिया। ये बहुत फेवरेट क्वेश्चन है Bihar Police का, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर अठारह है कि राजाओं के देवीय अधिकार का समान राजस्व, जो राज्य का देवीय सिद्धांत भी जिसे आप बोल सकते हैं, इतना लंबा चौड़ा क्या है आपको याद करना है। राज्य का देवीय सिद्धांत क्या, राज्य के दैवीय अधिकारों के समान राजस्व, मतलब कि राजा जो इसके अनुसार क्या है, आप राजनीतिक में पढ़िएगा, इसलिए हिस्ट्री का भी आप पढ़ने को मिलेगा, पॉलिटिकल साइंस में आपको पढ़ने को मिलेगा, फर्स्ट ईयर में ही पढ़ने को आपको मिलता है राज्य का दैवीय सिद्धांत। जो राजा थे ना वो पहले अपने को देवता या देवी जैसे कि बोलते थे कि हम पर देवता या देवी का कृपा है इसलिए हम राजा है, ठीक है, उनके द्वारा हम उनका प्रतिनिधित्व करते हैं, इसलिए आप हम लोगों का हमको पूजिए साष्टांग, जैसे कि आप पूरा दंडवत होकर पूजिए, हमारा सजदा पबोस, इसकी हमारा हाथ चूमिए, हमारे सामने सिर झुकाइए, ये सब जो लागू किया था, ये जब गुलाम वंश में थे वो महान माने जाते हैं, लेकिन क्रूर भी माने जाते हैं, वो बलबन, बलबन ने ही इसे लागू किया था, ठीक, याद रखिएगा। तो अठारह के आंसर क्या है, डी हो जाएगा। कुतुबुद्दीन ऐबक जो था वो गुलाम वंश, जिसे ममोलिक वंश भी बोला जाता है, उसकी स्थापना किया था। और कुतुबुद्दीन का दामाद कौन था, इल्तुतमिश था। कुतुबुद्दीन ऐबक ने कुतुब मीनार की शुरुआत तो कर दी थी बनाने के लिए, लेकिन पूरा जो किया था वो इल्तुतमिश ने किया था, याद रखिएगा। इल्तुतमिश यहाँ पर है ना ये। और इल्तुतमिश की एक बेटी थी रजिया सुल्तान, भारत की प्रथम मुस्लिम शासिका वही हुई रजिया सुल्तान, ये भी याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है कि न्याय की जंजीर किसने स्थापित की थी? जो न्याय की जंजीर स्थापित किया गया था वो जहांगीर द्वारा स्थापित किया गया था, ठीक। ये ये मुगल का एक शासक था। मुगल वंश की स्थापना किसके द्वारा किया गया था? तो 1526 में पानीपत के प्रथम युद्ध हुआ था, बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच में हुआ था। तो बाबर ने उस समय यहाँ पर स्थापना किया था मुगल वंश का। उसके बाद हुमायूं आया, हुमायूं के बेटा अकबर हुआ, उसके बाद जो भी हुआ, जैसे भी आप देख सकते हैं सी।
क्वेश्चन नंबर बीस है कि अनंतोदय का विचार किसने दिया था? अनंतोदय का विचार किसने दिया था कि गरीबों से गरीब के पास आपको सुलभ या अच्छे से ए, कोई भी खाने पाने का चीज़ पहुंचाया जा सकता है, गरीबों से गरीब लोगों का कल्याण किया जाए। तो इसका जो विचार दिया गया था ये विनोबा भावे के द्वारा दिया गया था। किसके द्वारा दिया गया था? तो विनोबा भावे के द्वारा दिया गया था, ठीक। अंतो अंत्योदय का जो विचार दिया गया था, ठीक। तो ये आपका बीस क्वेश्चन रहा। क्वेश्चन कैसा लगा जरूर बताइएगा, ठीक। ये जरूर बताइएगा कि क्वेश्चन कैसा लगा, और अगर क्वेश्चन में कोई त्रुटि लग रहा हो तो कमेंट बॉक्स में बताइएगा, मैं उसे अगर लगेगा तो सही कर दूंगा। और इसे आप चाहते हैं कंटिन्यू तो मात्र आपको यस लिखना है, क्योंकि पिछला जो मैंने लेक्चर डाला वो पॉलिटिकल साइंस से लेक्चर था, आप लोगों ने बहुत अच्छे से उसमें कमेंट किया है। तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, Study Mood चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।